Hello guys, welcome to the channel. आज हम इस वीडियो में बात करेंगे एक लेटेस्ट अपडेट की जो कि आज ही जारी की गई है एमसीआई के द्वारा। इस वीडियो में हम बात करेंगे नेशनल एग्जिट टेस्ट की कि कब से ये लागू होने जा रहा है। तो ये एमसीआई ने बिल्कुल क्लेरिफाई किया है, जिसमें एनएमसी ने यह जानकारी दी है। तो सबसे पहले आप देख सकते हो कि इस अपडेट में साफ बताया गया है कि नेशनल एग्जिट टेस्ट 2023 से ही लागू हो रहा है। मेडिकल प्रैक्टिस के लिए ये टेस्ट पास करना ज़रूरी होगा और इस साल मेडिकल कॉलेज ही कराएंगे Mbbs फाइनल ईयर के एग्जाम, जैसे कि आप यहाँ पे इस न्यूज़ में देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, एग्जिट एग्जाम में पहले से ही एक साल की देरी हो चुकी है, क्योंकि एनएमसी एक्ट 2019 के अनुसार ये 2022 से लागू होने में था, लेकिन ये पिछले एक साल से आ, कोर्ट में ही बिल्कुल बिल्कुल ये अटका पड़ा था। तो अब इसका फाइनल डिसीजन आ गया है, एनएमसी ने फाइनल दे दिया है कि 2023 से ये बिल्कुल लागू हो जाएगा। और कॉमन एग्जाम से इंटर्नशिप की डेडलाइन समान रहेगी। मतलब फाइनल ईयर का कॉमन एग्जाम होने के बाद में सबसे बड़ा फ़ायदा होगा कि देश भर के सभी Mbbs स्टूडेंट्स को इंटर्नशिप की डेडलाइन समान रहेगी। अभी इंटर्नशिप फाइनल ईयर के परिणामों पर निर्भर करती है। एक राज्य में फाइनल ईयर की परीक्षाएं दिसंबर और अन्य में फरवरी मार्च में हो रही है। इस असमानता का असर छात्रों की इंटर्नशिप और neet pg की पात्रता पर पड़ता है। तो जब ये कॉमन एग्जिट टेस्ट होने लग जाएगा तो सबका internship time, internship during duration और इंटर्नशिप डेडलाइन सेम हो जाएगी। तो गाइज बिल्कुल रेडी हो जाइए नेशनल एग्जिट टेस्ट के लिए और ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.